Hello friends, welcome to my YouTube channel My Fashion Clinic. आज का हमारा ये वीडियो होने वाला है स्किन केयर से रिलेटेड। इसमें हम एक डीआईवाई नाइट क्रीम प्रिपेयर करेंगे जो हमारी स्किन को ब्राइटन इफेक्ट देगी। हमारे फेस पे आने वाली फाइन लाइंस, रिंकल और डार्क स्पॉट को रिमूव करने में हेल्प करेगी। फ्रेंड्स, आप सबने कोरियन Beauty के बारे में तो सुना ही होगा। कोरिया का जहाँ पे भी नाम आता है तो हमारे दिमाग में आता है एकदम ग्लॉसी स्किन। कोरियन स्किन जो होती है वो एकदम शाइनी और स्पॉटलेस स्किन होती है। हमारी जो आज की ये डीआईवाई क्रीम है ये भी हमें वैसा ही इफ़ेक्ट देगी, तो इसे हम अपनी कोरियन नाइट क्रीम भी बोल सकते हैं। कोई भी एक्सटर्नल रेमेडी जो है जब हम यूज़ करते हैं वो तब तक अपना इफ़ेक्ट नहीं दिखाती है जब तक इंटरनल हम हेल्दी नहीं होंगे। तो इंटरनल आपको अपनी बॉडी को हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए सबसे फर्स्ट तो आपको हाइड्रेट रहना है। हमें हमारी बॉडी को फुल हाइड्रेट रखना है, जिसके लिए बहुत सारा वाटर इंटेक करना है। साथ में सीजनल फ्रूट्स, जितने भी अभी फ्रूट्स आ रहे हैं, जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं वो उसका इंटेक हमें अपनी डेली रूटीन में ज़्यादा से ज़्यादा करना है। तो चलिए बनाते हैं अपनी नाइट क्रीम।
इसके लिए मैंने यहाँ पर टू स्पून राइस लिया है। राइस को अच्छे से वॉश करने के बाद उसे वन कप ऑफ वाटर में अच्छे से सोक होने के लिए फाइव टू सिक्स आवर्स के लिए छोड़ दिया है। मैंने यहाँ पर जो वाटर लिया है वो कॉफ़ी मग से लिया है। आप चाहें तो एक बड़े ग्लास का यूज़ भी कर सकते हैं। अब इस राइस को फाइव टू सिक्स आवर्स हो चुके हैं सोक किए हुए, तो मैंने इस एक ग्राइंडर में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है और अब मैं इसे ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड करने के बाद मैंने इसे एक पैन में ले लिया है और गैस की फ्लेम को ऑन करके इसे गर्म होने के लिए रख दिया है। इसे हमें राइस के सॉफ्ट होने तक पकाना है। जब राइस अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तो हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो एक साफ़ क्लॉथ का यूज़ करते हुए इसे छान लेना है और इसका जेल निकाल लेना है। इसके बाद इसे एक ग्लास बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अच्छे से विस्क कर लेंगे जिससे कि इसमें कोई भी लंप ना रह जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन स्पून एलोवेरा जेल। इसके बाद हम इसमें वन स्पून ग्लिसरीन ऐड करेंगे। ग्लिसरीन हाइलुरोनिक एसिड का सब्सटीट्यूट होता है जिससे स्किन ग्लोइंग और हाइड्रेट होती है। इसके बाद हम इसमें one spoon almond oil add करेंगे। आलमंड ऑयल जो होता है इसमें विटामिन ई होता है और अभी विंटर्स चल रहे हैं तो ये स्किन के लिए मॉइस्चराइजेशन का काम करता है। मार्केट में ऐसे बहुत सारे आलमंड ऑयल हैं अभी जो नॉन ग्रीसी और नॉन स्टिकी होते हैं, तो आप वैसा कोई आलमंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं।
अब मैं इसमें फाइव ड्रॉप्स जो है वो एसेंशियल ऑयल की ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने रोज़ एसेंशियल ऑयल यूज़ किया है। इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। लास्ट में इसमें हम one spoon rose water add करेंगे। रोज़ वाटर ज़्यादा ऐड नहीं करना है, अदरवाइज़ ये थिन हो जाएगा। सारे इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद हम अब इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे और एक क्रीमी टेक्सचर पर ले आएंगे। अब ये हमारी नाइट क्रीम बन के रेडी है। अब मैं इसे एक ग्लास कंटेनर में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। इसे स्टोर करने के लिए आप ग्लास कंटेनर का यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है। इसे आपको फ्रिज में स्टोर करके रखना है, क्योंकि ये क्रीम हमने पकाई है, इसीलिए हम इसे रूम टेम्परेचर पे नहीं छोड़ सकते। जब भी आपको यूज़ करना है उसके टेन मिनट्स पहले आप इसे निकालें और ओवरऑल फेस पर आपको अच्छे से यूज़ करना है। अब ये हमारी कोरियन नाइट क्रीम बन के रेडी है। आप इसे एवरीडे नाइट में सोने के पहले फेस को वॉश करें और ओवरऑल फेस पे थोड़ा मसाज करते हुए अप्लाई करें और कुछ ही दिनों में पाएँ एकदम glossy skin Korean type.
Hope you like my video. Follow for more, like, share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.